जब सदस्रता आगई आपने खुल कर सपोर्ट किया लेकिन जो संजे सिंग के मामले में कॉंग्रेस जो है शर्तों के साथ ना करे क्या फरक पड़ता है पाल्क खेरागे के रफतारी के ओपर अर्विन केजरिवाल ने ये जवाब दिया था पहले तो इंकार किया था कि मैं जानता नहीं कौन वेक्ति हैं पहरे दिन और दूसरे दिन ये कहा था कि जो नशे के कारोबार में लिप्थ होगा उसके खिलाफ तो हम कारवाई करेंगे औ लेकिन चलता जा रहा है जिसे परफॉर्मर होते हैं ने कि धेर सारी मटकियां रखे रहते हैं छोटे से बड़ी तक कब गिरी कब गिरी कब गिरी तो कलाकार की कलाकारी है कि जब तक समाले गए लेकिन अर्विन्द केजरिवाल ने एक तरह से फिर से वो काम किया जो राजन नीती में किसी नेता को करना चाहिए अर्विंड केजीवाल ने अपनी कॉंस्ट्यूएंसी को बता दिया कि हम तो ठीक हैं कॉंग्रेस पार्टी की डावाडोल नीती है धुलमुल नीती है और आप सोचे जिस तरह से वो कह रहे हैं कि ना करे तो ना करे उनका अंदाज ये बत कॉंग्रेस पार्टी की तरब से सभी पार्टी प्रवक्ताओं को कहा गया कि आप टीवी चैनल में नहीं जाएंगे और सिर्फ इतना नहीं अपने ज्यादा बोलने वाले नेताओं को कहा गया कि कोई ऐसी पोस्ट मत करना जिस से Department reaction आये और वो वाला मसला हो जाए जिसमें Alka Alama ने एक बयान दे दिया था उसका प्रियंका ककड दे दिया था वो वाली chain reaction वाली स्थिति नहों और जब बयान आता है तो केसी वेणु गोपाल का बयान सचमुष बड़ा सीजंड बयान है लेकिन अरविन केजरिवाल से मुकाबले में है कॉंग्रेसी हो आप लोग किसी सीजन नेता से नहीं है वो शार्प हैं वो मौके पर हमला करना जानते हैं और उनको मचली की आख वाला मसला है उनको पता है कि जरा सा चुके तो कॉंग्रेस वाला हिस्सा हमारे पास आने से रह जाएगा अब कि नीचे वाली कोई स्पोक्स पर्सं नहीं बयान दे रहें यह अर्विंड केजरिवाल का बयान है अर्विन देखिए ये भी हमको समझना पड़ेगा कि मामला किसके बार किसका है संजे सिंग का मनीश सिसोधिया सतेंद्र जैन पहले जेल में हैं अब अर्विन के जरीवाल के लिए संजे सिंग बहुत एहियत रखते हैं इस वक्त पार्टी में अगर आप देखिए पार्टी क करने के लिए जाना होता है बाकी पार्टियों से तो कौन बात करता है वो संजे सिंग बात करते हैं अब संजे सिंगी जेल में चले गए तो अब अर्विन के जरीवाल के लिए दरसल यह जैसा साब बिलको ठीक कहा कि उनको फरक नहीं पड़ता कि दूसरा क्या सोच रहा है मेरा आदमी जेल गया है मैं तो उसके बारे में सोच रहा हूं कोई बोले ना बोले धील होती तो वो बात होती है कि सुखपाल खेरा की काउंटर भी तो आता ना है इसलिए उस काउंटर तक वो जाना ही नहीं चाहते है और कॉंग्रेस को इस तरह से उन्होंने बता दिया कि आपको रहना है तो अर्विंद केजरिवाल की शर्तों पर रहना है और यह दूसरा की दूबिदा हो सकती है और केजरिवाल से अलग से कर सकते ना आप ट्वीट में दोनों बाते करेंगे तो केजरिवाल को आप जानते नहीं वो तो अलग तरीके की परटिक्स करने वाले लोगों में सब्सक्राइब का भी कोई स्वाभिमान होगा और मैं यह मानता हूं कि के अतिकरिया जो अब दम दुरूस्त है आप बिलकुल संजय सिंग के साथ आप खड़े हो रहे हैं यह बड़ी बात है आप अपनी तय लाइन के इतर जा रहे हैं फिर आप अपनी बात भी नहीं करेंगे यह तो वह वाली बात होगी कि जबरा मारे और रोए भी न दे नहीं त ना करें सपोर्ट कोई परवा नहीं है तो यह तो फिर स्वाबिवान पर चोट है नहीं है देकि एक बात तो साफ है जैसे अंग्रेजी में कहते हैं ना कि दोनों पार्टियों के बीच में कोई there is no love lost ऐसा तो नहीं है कि बहुत प्रेम होड़ा है दूसरे के लिए दूसरे क को और कितनी सीट पाएंगे नसेपी की तरफ नहीं है लेकिन केजरिवाल वर्सिस का जो भी मामला है अब तो पवार साब की खुदी इस्तिती नहीं कि इसीट पाएंगे कितनी सीट देंगे वो कॉंग्रेस का तैकरा लेकि हम लोग ने कल ये बात की थी जब गिरफतारी हु साथ मामले में तो ये लगता कि अलग करवाई ही हो रही है पंजाम में के खिलाब बयान देते के कारवाई अच्छी वही है तो ईबहीं के येखेगा कि इंडिया गड्वन्दन में we голृदे आमादी पार्टी के तो लेकिन इसके बार केंक टेंग्रेस पार्टी के एक अपन कंग्रेस को अपनी जमान बचाना है जमीन बचाना और केजरिवाल जी ने जो जवाब दिया है उसको आप कैसे देख लेकिन केजरिवाल को इस समय कॉंग्रेस की बहुत जरुवत है केजरिवाल इस बांग को जानते है कि अब जिस सिस्थते में आमाधी पार्टी चली गई है वो चाहेंगे कि इंडिया गड़ बंदन उनके पीछे पुड़ा ताकत के साथ खड़ा रहे है जिससे लगे कि उनको ताकत मिल रही है और दिल्ली के राज़ीते में यह अगर देकिए मैं इस वक्त आपको एक ख़बर बतारेता हूं कॉंग्रेस अद्यक्ष मलिकारजुन खरगे के घर पर राहुल गांदी और शरत पवार पहु शरत पवार के लिए यह बार-बार अपने केंदी नेटी से कहा जा रहा है कि उनका विले किया जाए कॉंग्रेस के अंदर शरत पवार के पास अब ताकत नहीं बचिये पूरी अजित पवार ले गए हैं शरत पवार अब अपनी राष्टवादी कॉंग्रेस है उनके जो MLA जानी है शरत पवार अब बहुत कम जोरू चुके हैं अजित पवार के बास ताकत चली गई है अगर शरत पवार को अपना अस्तुत बचाना चाहते हैं तो वो कॉंग्रेस में अपनी पार्टी का विले करें उसके बाद सुप्रिया भी राजित रूप से सरवाई कर बहुत कम जोर हो गए हैं और वो लगाता है इस पर प्रेशर बन रहा है अगर शरत पवार कब तक और कितना मानेंगे लेकिन व्योहारिक है अगर आप देखें तो जिस तरह की राजनीती हो रही है अगर शरत पवार अपनी पार्टी को कॉंग्रेस मिले जाते हैं और देखें आज ही उनका बयान है जब शरत पवार कॉंग्रेस पार्टी का हिस्सा बन जाए और तब वो बैठ रहे होंगे लिए ये मर्जर की एक्सेसाइज और बार बार शरत पवार जो बयान देते हैं उस कदका कॉंग्रेस पार्टी पे आप मलिकार जुन खड़के साब को छोल दीजिए उनकी लिहाद से तो और कौन सा नेता है हैं तो एक बड़ी इंट्रेस्टिंग बात यादा रहे है। शरत पवार की दो रोज पहले एक इंट्रिवy में जो उनोंने कही राहूल गांधी के बारे सवाल पूछा गया कि आप राहूल गांधी को बड़ी गंभीरता शरतलर भार से कहा है आप आप जो है ने यह होता है